सोनाक्षी सिन्हा ने शत्रुघ्न सिन्हा की 200 करोड़ की संपत्ति छीन ली। जहीर इकबाल से शादी करने वाली अपनी बेटी सोनाक्षी को शत्रुघ्न सिन्हा अपनी संपत्ति से एक फूटी कौड़ी नहीं देंगे। सिन्हा ने अपनी बेटी के हाथ पीले करके उसे विदा कर दिया है। एक इंटरव्यू में शत्रुघ्न ने बताया कि वो सोनाक्षी को अपनी दौलत में से कुछ नहीं देने वाले। 23 जून को सोनाक्षी सिन्हा ने अपने long time boyfriend Zaheer Iqbal से रजिस्टर्ड मैरिज कर ली। शत्रुघ्न और उनका पूरा परिवार इस शादी के खिलाफ था, लेकिन बेटी की जिद के आगे एक पिता को झुकना पड़ा। शत्रुघ्न ने दिल में दर्द दबाकर सोनाक्षी की शादी करवाए और जहीर को अपना दामाद मान लिया। शादी के बाद अब सोनाक्षी को अपने पापा से एक फूटी कौड़ी नहीं मिलेगी। दरअसल शत्रुघ्न सिन्हा एक इंटरव्यू में साफ कह चुके हैं कि उनकी दौलत पर सोनाक्षी का कोई हक नहीं है। bollywood के शॉटगन 200 करोड़ से ज्यादा की संपत्ति के मालिक हैं। मुंबई, दिल्ली, पटना जैसे शहरों में उनके बंगले हैं। फिल्मों में बेशुमार दौलत कमाने के बाद अब सिन्हा राजनीति से पैसा कमा रहे हैं, लेकिन एक इंटरव्यू में शत्रुघ्न सिन्हा ये कबूल कर चुके हैं कि वो अपनी बेटी सोनाक्षी को अपनी संपत्ति से कोई हिस्सा नहीं देंगे। दरअसल उनका कहना है कि उनकी बेटी सोनाक्षी खुद अपनी मेहनत के बलबूते पर इंडस्ट्री में बड़ी एक्ट्रेस बन चुकी है। शत्रुघ्न सिन्हा ने अपने इंटरव्यू में कहा था, मैं मेरी संपत्ति में से सोनाक्षी को कुछ नहीं दूंगा, क्योंकि सोनाक्षी खुद आज अपने पैरों पर खड़ी हो गई है। उनके पास किसी भी चीज़ की कमी नहीं है। इसी इंटरव्यू में सिन्हा ने खुलासा किया था कि वो अपनी संपत्ति का बंटवारा अपने दोनों बेटे लव और कुश के बीच करेंगे। हालांकि शत्रुघ्न के बंगले रामायण में एक फ्लो सोनाक्षी का है जो शादी के बाद भी उनका रहेगा, बाकी संपत्ति दोनों बेटों के बीच बंट जाएगी। सोनाक्षी सिन्हा ने शादी में पहनी मां की साड़ी, बोली हमें कपड़े चुनने में केवल पाँच मिनट। हीरामंडी एक्ट्रेस सोनाक्षी सिन्हा ने अपने वेडिंग आउटफिट के बारे में बात की, जो कि उनकी मां पूनम सिन्हा की साड़ी और ज्वेलरी थी। नई दिल्ली हीरामंडी एक्ट्रेस सोनाक्षी सिन्हा, जिन्होंने पिछले महीने 23 जून को परिवार और करीबी दोस्तों की मौजूदगी में एक्टर जहीर इकबाल के साथ कोर्ट मैरिज की थी, उन्होंने अपनी शादी के आउटफिट के बारे में बात की। जो लोग नहीं जानते उन्हें बता दें कि एक्ट्रेस ने शादी में मां पूनम सिन्हा की साड़ी और ज्वेलरी पहनी थी। Hyundai FDCI India Couture Week 2024 में डिजाइनर डॉली जे के latest collection La Vie en Rose के लिए रैंप पर चलने के बाद सोनाक्षी ने अपनी शादी के आउटफिट के बारे में खुलकर बात की। उन्होंने कहा, हमें अपने आउटफिट चुनने में पाँच मिनट लगे। मेरे दिमाग में यह बात बिल्कुल साफ थी कि अपनी शादी और साइनिंग सेरेमनी में मैं अपनी मां की साड़ी और उनकी ज्वेलरी पहनना चाहती थी, जो मैंने बिल्कुल वैसा ही किया। मैं स्पष्ट थी कि मैं अपने रिसेप्शन के लिए लाल साड़ी पहनना चाहती थी। यह सब मेरे दिमाग में था और हमने उस दिन इसे पूरा किया। बता दें, सोनाक्षी सिन्हा ने कोर्ट मैरिज के दौरान आइवरी साड़ी पहनी थी, जो कि मम्मी पूनम सिन्हा की थी। इस लुक को उन्होंने जूड़े के साथ कंप्लीट किया, जबकि जहीर एक आइवरी कुर्ते पजामे में नजर आए थे, जिसकी तस्वीरें कपल ने इंस्टाग्राम पर फैंस के लिए शेयर की थीं।